लेखक रसूल हम्जद तो मेरा दागिस्तान विशा है पहाडी उकाब मेरी तर्ती उत्पोत है शक्ती शानों शौकत नाल तरां-तरांदे पंची प्यारे जिनांदे मदुर तराने ने उनांदे उत्ते उड़दे रेंदे पंची देवते आंदे वरगे वोकाब जिनांदे बारे बहुत ही गीत अफसाने ने दूर बहुत उच्चायां ते उत्तर्त ते उत्ते उड़दे ने बणके राखे इस्तर्त नूं तेज नजरनाल तक देने डुंगी पारी सुर्दी कलकारी सुनके काले कां पाज जान देने डार के दूर दिल तक तक उनदे कर देने जिमें अपने बजपन विच में चोटियां बर्फा मढियानूं कंटियां बदी विंदासां वेख अजेवी सकदा हां उत्ते अपने खंब फिलाके किदना उड़नो काब मजनू जया मस्त दिवाना हो अजेवी सकदा हां दूर कदे पहाडां उत्तों अपने नजर दड़ाँ देने स्टैपी दे मैदाना विचों कदे उड़ दे जान देने सब तो वद दलेर तिसासी परबत वासी जो हुन दे ओ उउकाब तर्त मेरी दे सब थाई ये खुवान देने जपानी लोग सारसा नू सब तो वद महत्तपूरण पंची मन दे हन उना चाजे आप मन्या जान दा है कि जे कोई बिमार बंदा कागस दे एक एक हजार सारस बना लेंदा है तो उसे त्याब हो जाएगा उड़े होई सारसा खास तो और थे फुजियामा पर बद दे उतो उड़े जारे सारसा नाल जपानी लोग अपनियां खुशनियां ते गमियां, मिलन ते जुदाई, सुपनियां ते प्यारियां या दानदे सूतरस बंद जोड़ दे हन। सारस मैंनू भी चंगे लगते हम। फिर भी जदो जपानियानी मैनू पुछिया कि केडा पंची मैनू सब तो प्यारा लगता है। तमें जवाब देता उकाब, उननुए चेंगा नहीं लगा। तब पहाडी लोग हैरान रह गेते, कईया ने बुरा भी मनाया, उननने मेरे लफजां होते विश्वास नहीं करना चाया, पर जो सचाई सी होता सचाई सी। ततार सान, उन मासकोच रेंदा सी ते दागस्तानी उन्हों अपना ते ततार उन्हों अपना सूर्मा मन दे सान। तू केना दा सूर्मे मैं एक वर्यों दे कोड़ों पुछेया, मैं ना तातातारां दा ते नाहीं दागस्तानी याँ दी लाक जाती दे लोकां दा ही सूर्मा, मैं तो सोवियत संग दा सूर्मा। किदा पुत्तर अपने मापयो दा पलोनान विक दूजे नड़ोले दा किता जा सकते मैं इंसान शामील ने अपने सकत्तर मुहम्मद ताहिर अलकारा ही कोड एक वर पुछया दागिस्तांच किन्ने लोक रेंदे ने मुहम्मद ताहिर ने अबादी दे अंकड़े अंधी मैं असली इंसानना दे बारे पुछना प्या शामील ने चुंजला आखिया अखिया मेरे कुल एहोजे अंकड़े था है नी अगली लड़ाई चोना दी गिंती करनी न पुलनी इमाम ने हुकम देता पहाडी लोकांच किया जान्दे किसे इंसान दी असली कीमत जाननली हेट लिखिया सत्ता कोड़ों उदे बारे पुछना चाहिए थे मुसीबत कोड़ों दूसरा खुशी कोड़ों तीसरा औरत कोड़ों चोथा तलवार कोड़ों पंजमा चांदी कोड़ों छेमा बोतल कोड़ों ते सत्मा खुदोदे कोड़ों हा इंसान ते अजादी इंसान ते पहाड़ी लोग के इस गल्दी कल्पना भी नहीं कर सकते कि उकाब दुरंगी चाल चलनवाड़ा भी हो सकते हैं। ना होवे गीत गौन्देयां सुनयां। अपने ले वर्दी तलाश करन वली मुट्यार ने गिला कर देयां कियां। जे मेनु समूर दी टोपी पाउण वले वर्दी तलाश होंदी ता मेनु कदों दा लबले होंदा। जे मुच्छां वले वर्दी तलाश होंदी तो वी मिल गया होंदा। में ता इंसान दी तलाश चां। पहाडी लोग जदो पेड़ खरीदे होंदा उदी पूछल। उन्न ते मुटापा जां चर्बी वलते आंदन दे होंद। जदो कोड़ा खरीदे होंदा उदी बूथी लगतां ते बारली पूरी डील डॉलनू जांच दे पर्क दे होंद। पर इंसान दा मुलंकन के में किता जाए। उदे किना लचना वलते आंदेता जाए। उदे ना ते कामवल। पर संग वसे दसना वी उचित होएगा के अवार पाशाज ना शबदे दो अर्थान। पहला अर्थ ता ना आई है। ते दूजा अर्थ है किसे आदमी दा काम, उदी काबलियत, सेवा, उदी सूर्म ताई दे काम। ते जदो साड़े इत्थे किसे दे पुत्तर जम्द है, ता काम ना कीती जन्दी है, उदा कम, उदा नाम पैदा करे। किसे वड़े कम जा हासल तो बिना नाम ता निरार्थक तो नहीं है। माता जी मैनू सिख्या देंदे हन, नाम तो वड़ा कोई ये नाम नहीं, जिंदगी तो वड़ा कोई खजाना नहीं। इनू सामके रखो। सिंगी उते उकरे शबद, साल हजारां लखां बीते, फिर बांदर हौली हौली, बणयां बंदा प्यककड मुड़के हाई, फिर बणयां वैशी। शामील ने जदो गुनी पहाड उते मजबूत किले बंदी कर लई, तो नू हराणा किसे तरा वे संभव नहीं रया। पर एक जया गदार निकलाया, जड़ी दुश्मन नू गुप्त पग डंडी वखा देती। फिल्ड मार्शल प्रिंस बर्या तिंसकी ने इस पहाड ये नू बहुत सारा सोना इनाम देता। बाच जदो कैद कीता, शामील का लूगा। पॉंच चुक्यासी, ता ए गदार अपने कार वापसाया, पर ओदे पिताने क्या, तु गदार नहीं, पहाड या नहीं, इनसान नहीं, तु मेरा पुत्तर नहीं। इना कैके उन्हें उदा कतल कर देता, तु अणला देती, ते सोने समेत उन्हों चटान तो नदीच सुड़ देता। देश्त रोई दा प्योवी हुन अपने इस पेंड़िच नहीं सी रह सकदा, ते लोका नाल नजरा नहीं सी मिला सकदा। पुत्तर दे कारण उदा सिर्वी शरम नाल चोक जान्दा सी, उके ते चला गया ते उदों तो उदा कोई अता पता ने। उस थां दे कोडों लंग देया हुयां, जिते गदार दा सिर्च सुटया गया सी, पहाडी लोकाज भी पत्थर सुट दे हां। क्या जान्दा है कि इस चटान दे उत्तों उड़ देया हुयां, परिंदे भी गदार गदार बोल दे हुए लंग देयां। एक वार मखाच दाखा दयाव दाएव अपनी फोच फोची परती करन वास्ती पेंड आया। गोदे कांच उन्हें दो पहाडी बंदियानू ताश खेड़ देयां वेख्या। असलामालेकम। तो अड़े मर्द के थे ने। उन्हानू जरा कठे करो। साड़े सिवा पेंड चोर कोई मर्द ने। वाँ भई वाँ मर्दा थो बिना भी पेंड होंदा के ते ने। लड़न गय ने। ताइन जाख नू ये दा मतलब ही होया है पित वानू दोहानू चड़के बाकी सब मर्द ने। अबू तालब नालीक वरिये किस्सा होया एक कड़ी साज को लो कड़ी ठीक करवान गया। कड़ी साज एक नौजवान दी कड़ी मुरमत करंचर रुज्य आया सी। बैजो कड़ी साज ने अबू तालब नू कया। तेरे कोल ताब बंदे बैठेने मैं फेरा आजांगा। ते तैनू बंदा कितो दिस्प्याय थे। कड़ी साज ने हरानों के पुछया। ये गबरू जे ए सई मानिया चे इंसान होंदा ता तेरे एथे और ते उटकलोता होंदा। ते अपनी थां ते तैनू बठा दन्दा। दागेस्तान ने ये तो की लेना देना है। बिएस निकम्मे दी कड़ी ठीक वक्त दिन दिये जन नहीं पर तो अधी कड़ी ठीक तरा नचलनी चाही दिये। अब उट तालब ने बाच दस्या के जदो उनू दागेस्तान दे लोक कवी दा खिताब दता गया। तो उस वड़ी उनू इन्नी खुशी नी सी हुई जिन्नी इस कड़ी सास दी दुकान दे हुई सी। दागेस्तान चे तीस नसलां दे लोक रन दे हन। पर तो कुछ बुद्धी माने दावा कर दे हन। के दागेस्तान चे सिर्फ दो आदमी रन दे हन। एक इमें मुम्केन है। बिलकुल मुम्केन है। एक पल आदमी थे एक बुरा आदमी। जे ऐसे नजर्ये तो वेख्या जाए। दूसरे ने होदी गलती सुधारे। तागेस्तान चे सिर्फ एक आदमी रन दा है। क्योंके बुरे आदमी थे आदमी नहीं हुंदे। कुछ शीन दे कारीगर सुमूर दियां टोपियां बढ़ाओ दे हन। पर कुछ लोग ताऊनान उसरते पाउं दे हन। जद के बाकी खिलीयां उतरे टंग दे हन। अम गुजिन दे लुहार खंजर बनाओ दे हन, पर कुछ लोग था उनवी अपनी लखनल बनियाँ पेटियां चरण लटकाओ दे हन, पर कुछ खिल्ला नाल आंधी दे कारी गर बगादे बनाओंदे हन पर कुछ तो अनों पेड़े मौसम चुपा लएंदे हन जदके बाकी संदूकाँ जो लोको ओके रखलने हन लोकां बारे भी यही सही है कि कुछ तो हमेशा कामकार जो जुटे रहनदे हन तो उपते हवादा सामना कर दी हैं जदके बाकी संदुकाँ विचे बंद पै लबादे किली होते टंगी समूर दी टोपी दे किल नाल लटका दे खंजर वर गे हैं एक तरह इंज किया जा सकता जमें तिन तरह दे अकल मंद बज़र्ग दागिस्तान उते नजर टिकाई बैठे हैं जानो कई सदियां जयों चुके हैं उननाने सब कुछ वेख्या हुए ति उसब कुछ जान दे हैं उना चुई के ते हास दियां डूंगाईयां विचे जाके प्राचीन कब्राउं ते नजर मार की ते अकाश चोड़ दे हुए पंचियां दे बारे सोच दिया हुएं केंदा है दागिस्तान्च कदे असली इंसान हुन दे सान दूजा बजर्ग अजदी दुनियां ते नजर मार दे हुएं दागिस्तान्च जग मगौन दियां बतियां वाल इशारा कर दिया हुएं ते दलेरां बहादरां दे ना लें दिया हुएं केंदा हाँ दागिस्तांच इन्सान हैं तीजी तरह दा बज़ुर्ग मानवेची पविखते नजर मार देया होया उस नी दा मुलंकन कर देया होया जेडी असी पविखवासते आज रखी है केंदा दागिस्तांच कदी इन्सान होया करनगे शायद तिनना ही तरह दे बजोर्ग साही हम कुछ समा पहला परसिद पुलाड यातरी अंद्रियान निकोल्या येव दागिस्तान तश्रीफ लियाए ओ मेरे कारवी आए मेरे छोटी ती ने पुछेया पला दागिस्तान दा कुछ अपना पुलाड यातरी नहीं हैगा नहीं मैं जवाब देता होएगा हाँ होएगा ये सली होएगा के बच्चे जनम लेंदे हन असी अननू ना देनेया उवड़े हुन दे हन साड़े देश नाल कदम मिला के चल दे हन हर कदम दे वधन ते व अपने इच्छत निशाने दे नेड़े पॉंच दे हन साड़ी ता ही कामना है के दूजियां थावाँ ते दागिस्तान दे बारे उहोजियाई केहा जाए जियोजासी उस्पिंड देश बंद बेच कहन देयां जिस्विच अमन कानून है उथे इंसान हन अगला विशा है जन गण ए दासपल अमरीका साड़े देश जिन नहीं वड़े उथे ज्यादा बादी है जो साड़े थे 1908 अमरीका तू अपसौन ते मेरी माता जी ने में तो पचया अपना मन पर चाई बिन शोर मचाई हंजू बिना वहाई रू लेंदाई चुप किता मर जाई पर कहे नहाई इहो जया लोग पहाड़ी बंदाई राद देश सन्नाटे ते सुत्ते होई पिंड़े जपावे मी पैरे होवे जब अधिया मौसम होवे खिड़की उते हलकी जी दस तक होँदी है क्यों बई ये थे मर्द है कोई कोड़े उते जीन कसो तू कौने जे पुछने पर मैं कौना तकारीर है तेरा कोई फाइदा नहीं होना फिर दूजी खिड़की ते दस तक होँदी है ठक ठक क्यों बई इस कर्च कोई मर्द है कोड संवर कुछ कोई मर्दी कोडे ते जीन कई सो अंहे ले में निया है। तो यह मर्द है। यह पहाडी आदमी है। यह ते दो में चल पेन दे हन फेट ठक ठक, यह थे कोई मर्द है कोडे ते जीन कई सो ते हून। ओ DR tulee सेंध। garant P उकाव दे कोड़ू, उकाव उड़के आ गया, एक व्यक्ति दे पिछे दुजा व्यक्ति तुर्पिया, येस तरहां दागिस्तान दे जन गण वे इदी जनता ने शकल अखतियार केती, वादी चौन वालियां हवावा, पंगुडे दे चूटे दिन दिया हन, पहाडी लोरिय गोंदे हन, तु किते गया से डिंगीर डांगा रुच्चू, मैं बोले गया से डिंगीर डांगा रुच्चू, मैं बेले गया से डिंगीर डांगा रुच्चू, पुत्तर दा जनम होया, ओदे सराणी हेट खंजर राख दता, खंजर उत्ते लिख्या सी, तेरे पिता दा एहो जया हाथ सी, जे स्वेच तूं कमबदा नहीं सी पला तेरा हाथ भी एहो जया होएगा, तीदा जनम होया पंगुडियों तेक कंटी लटकाती गे, जिदे तेलिख्या सी सत प्रामादी पैन होएगी, एक चटान तो दुजी चटान तक फिलाईया गया, रसियां दे सहारे काटी जपुणुडियों चूल दे हन, पुत्तर वड़े हो रहे हन, तीज़े वी वड़े हो रहे हन, दागिस्तान दे जन गण वड़े हो गय, उन दिया मुच्छावी वड़े हो गया, उन ना थी ता दि प्थोन वले मुहेम बाज़ां दे मुँच पाणी पाराया ते उनाने दागिस्तान वल अपने लालची हत्वदाये दागिस्तानियाने आख्या सानू साडे करांच मावां पियोवां ते बीविया नाल चैन नाल रेन दियो साडी गिंती ता उंजवी काटे पर दुश्मनाने जवाब देता जितो अडि गिंती काटे तासी तो अडि दो दो टुकडे कर देन्या ते तो अडि गिंती दुगणी हो जाएगी लडाया शुरू हो गईया दागिस्तान च अग्गां पड़कन लगिया दागिस्तान तू दू करके बढ़न लगा पहाडी टलवाना काटिया पर दस लख दागिस्तानी जियों दे बचे रह गई, हवावा पहला मांगी पंगूडे जूट दियां रह गई, लोरियां गईयां जान दियां रह गई, एक लख नमें दागिस्तानी बेटे खड़ी हो गई, उनानू रण खेतर च जूज मरन वाले सूर में आदे ना दितते फेर दागिस्तान उत्ते हमला कर दितता गया, बहुत वड़ी लड़ाई होई, लड़ाई दा बहुत पारी शोर शरा बारया, वड़े होई सेर पत्थ्रा मांग दर्रया ते काटियां चे रिड़ दे रहे, दागिस्तान दे सब तो वदिया इक लख स्पुत्तर शिहीद हो एक लख फोजी, एक लख हाली, एक लख वर, एक लख पिता, पर दस लख बच्चे रहे गए, पंगूरे चूल दे रहे, गाने गाये जान दे रहे, जवान सूर में अपनियां महबूबान उपजा आखेल जान दे रहे, एक कोई लबादे हेठां जिसम गरमांदेते जफिय पॉंदे रहे, दागिस्तान दे वांश्वेच वद्धा कर दे रहे, एक लख नमेतियां पुत्रांदा जनम होया, एक लख दातरियां खंजर पंदूरे ते डफलियां सामने आ गईया, फेर एक नमा योद शुरू होया, काटियांच ते पहाडी रस्तेयां उत्ते तो पांद पहाडी जंगलांदियां टलाणा उत्ते कोहाडे चलन दियां वाजाओं लगियां, संगीना चमक उठियां गोलियां ठाएं ठाएं करन लगियां उदों यूराल तो लेके जन्यूग ताएं, चोडी नदी दियार तो पार ताएं, फोजाईं फोजाईं वद दियां जांदियां सान, चमक चमक सगीना संगीना डराउं दियां सान, साफ चिटियां टोपियां लहराउं दियां सान, हरीका जैयां वळ खांदियां सान, तो उलान मतलब जार दे जमानेच कोड़ सुवार फॉज्जी साज ताज जुड जुड तुर दियाने फॉज्जां कदम मिलाके वद दियाने चंडेवना दे अगे लहराम दे ने पैटोल चीटोल वजाम दे ने तोपाउना दियां शोर मचाउं दियाने गोले दना दन वरों दियाने सर्न सर्न पलीते पैब बढ़ दे ताएं ताएं गोले वी पैचाल दे वालां चटेयां वडा जर नाय लेओ जिड़ा करदा प्या अगवाई येजी अखाउदियां चो अंगार वर दे अंग अग नजर नू दिन्दी वखाई येजी फोज़ां वद्धियां इद्दा नाल केरां जिमें तेज दहारदियां जाल लेरां वांग बदलां चांदियां जांदियाने कोर कटा तरांगडगड़ा अंधियाने वल पूरव दिवद्धियां जाने हो बुरे बुरे मनसूबे बनाउने हो दुख चेंताच कजबेक डुब्या कजबेक काकेश्याई परबत माला दीक चोटी वेक दुश्मनानू कब रोंदाई पता लगे ना गिंटी है कि नी पर गिंटी करनी उच्चांदाई हाँ उनादी गिंटी करनी मुश्कल सी साड़े गीतां चे गाया जानदाई के साड़े एक बंदे नू एक सो दुश्मन दा सामना करना पया एक हाथ वड़े आ जानदा तो दूसरी हाथ ना लड़दा सिर्व अड़े आ जानदा तो उदा ताड लड़दा रहंदा बढ़े उस योद्दे बारे हुजी अंगलन दस दे सान मर्या हुयां कोड़े आनाल रात दर्रे ड़के जान दे सान और जी उचियां उचियां चटाना तो संगिना उते चाड मार दे सा सानू क्या जानदा सी के खोन वहाना बंद करो विरोध करंच कोई तुक नहीं किते जाओगे दुसी तो अडे खाब नहीं लगे हुए के असमान चोड जाओगे तो अडे हुजे नौ नहीं के तर तीनू पोटके उदे चे सुमा जाओगे पर शमील जवाब दिन्दा सी मेरी तलवार खाम बे साड़े खंजर ते तीर साड़े नौ ने पच्ची साल तक शमील दी अगवाईच लड़ दे रहे इना साला दोरान ना सिर्फ दागिस्तान दा बारी रूपी बदलिया सुगो थावाँ ते नदियां दे नावी बदल गए अवार कोई सू दा नां कारा कोई सू यानी काडी नदी हो गया ते जखमी चटाना ते मौद दा दर्रा परगट हो गया वालरिक नदी मिशूर हो गया शामेल दी पगडंडी शामेल दा रा शामेल दा नाच लोका दी याच चुप करिया गया गुनी परबतेस युद्ध अपार दुखदा सिखर बन के रह गया इमाम ने ऐसे चोटी दे ते आखरी वार इबादत केती सी इबादत दे वक्त तां उठे हो यह थांच गोड़ी लगगई शामेल कंब्या नहीं थी उन्हें अपनी नमाज जारी रखी इमाम शामेल दे गोड़ें उते उस सिल उते जिस उते खलोता सी लहू डिगदा रहा जखमी इमाम ने अपनी नमाज पूरी कीती जदो उठके खलोता था लोका ने क्या तो जखमी इमाम एजखम दा ममू लेजाए ठीक हो जाएगा शामेल ने मुठीक का तोड़े आती हता जो अगरे खोन नो पुंजन लगा दागिस्तान लहू लोहान हो रहा है इस जखम दा इलाज के ते ज्यादा मुश्कले इस मुश्कल कड़ी चे माम ने सहायता लिया अपने उना सूर में अनू सदा देता जड़े बहुत पहले नहीं कबरांच जा चुके सन उन्हे उनानू दर्खास केती जिनाने अखूल गे विच अपने प्राण दे देते सन उनानू नेडे पत्रीली तर्ती होते मुर्दा पाए रे उनानू जडे गेर गोबिल विच दफन होय हन थे जिनानू उनानू जडे दारगूज शहीद होगे इमाम शमील ने अपनी पेंडवासी ते आगू पहले इमाम काजी मुहमद लंगडे हाजी मुराद अली बेकी लाव अख बेरी दी लाव ते अने का होर सूर में नू याद कीता इना जो कोई सिर्तों बिना कोई हाथों बिना कोई गोडिया नल चाड़नी होय दिल नल दागिस्तान दी तरती चे दफन पे आए युद्धा मतलब है मौत दागिस्तान दे इक लख सब तो गदिया पुत्तर पर शमील विशाल रूस दी तरती तो लंग देया लगाता रही दोरांदा रहा दागिस्तान छोटाए साड़े लोकांदी गिंटी काटे काश मेरे कुली खजार सूर में होर होंदे वेर्खनी मतलब वो परवाले गुनी विचे पत्थर अजे तक सुरख्यात है जिसते लिखिया है प्रिंस जड़ा ब्रियांतिस्की ने इस सुते बैठके कैदी शामील नल गल बात केती सी तेरियां सारियां कोशिशां तेरा सारा संगर्श बेकार रहा प्रिंस ब्रियांतिस्की ने अपने कैदी नू क्या नई बेकार नी रहा शामील ने जवाब देता लोकां दे दिलांचो दी याद कायम रहेगी मेरे संगर्षनी अनिका जानी दुश्मनानू पर आबना दता है आपस्ट दुश्मनी रखन वाले अनिका पिंडांच दोस्ती पैदा कर दती है एक दूसरे नल्वेर रखन वाले ते मेरे लोक मेरी जाती दी राटलाण वाले बहुत सारे जन्गणानू एक जोट कर दता है मैं मात पूमी अखांड दागिस्तान दी पावना प्यादा कार देती है ती उन्नू अपनिया अगलिया पेडिया ले छाड़के जा रहे हैं पलाई काटे मैं पिता जी कड़ो पुछेया कादेली दुश्मनाने साड़े देशते हमला किता लहू डूले आईर खाते नफ्रदे बीज बीजे कादेली उन्नानू दागिस्तान दी लोड सी जड़ा प्यार महबत औ अंजान बग्यार दे बच्चे जेया मैं तरनों एक बहुत ही अमीर आदमी दा किस्ता सुनाओना ओ आदमी बेहाद अमीर सी इक टिल्ले ते चड़के उन्ने जदों सब पासे नजर मारी तवेख्या के पाढ़ कोणों शुरू करके सागर तक तक सारी काटीच उसे दियां पे ड़ादे जड़ चुग दे पैसी पर उस अमीर आदमी नुँ फिर अचानक जमेन दाई कजया टुकडा देस पया जड़ा खाली पया सी जेदे उत्ते होदे पशुआ दा वाग नहीं सी ये वेख्योदा देलें जे टीस मार उठया जाणों किसे ने होदे देल चे डूंगा जखम कर देता होए अमीर आदमी गुस्से चाके प्यान का वास्ट चीक उठया ओए ये वाड़ा तो सकनी खल वरगा जमीन दा टुकडा क्यों पया पलाउनु पर अन्जोगिया मेरे कोड़ पेड़ा नहीं हो रिया तो मेरे जड़ उदर पे देओ मेरे पशुआ कोड़या दे चोंड उदर हाक देओ पर मे पर अन्जोग चोदरी उनु बड़ी कड़ वड़ा हाँ नाल मिले उभुले असी जंग तो तंग आगे हैं असी अमन चैन नल रहना चाने हैं जो तू नहीं हों दा ता असी बहुत चेर पहला ही जार नल सुला कर लई होने सी तुसी लोग जड़े कदे पहाड़ी हैं दे सी पहया पए असी एस लड़ाई नल दाजिस्तान दा कोई पला नहीं होन दा प्याल ते नाई अगों होईगा निरी जदनाल ता कुछ भी हासल नहीं हो सकना अई तुसी दाजिस्तानी हो तुसी अथी रंदेवं इसलिंा powin नल तुसी दाजिस्तानी हैगे हो पर तो अड़े द इमाम शमील अपने एक वफादार दोस्ते पहाडी कार्च ठेरिया, ते पेंड़ दे बज़र्ग चोधरिया नालगाल बात कर दिया हुया, उन्हें एथे कुछ दिन बिताई, इनी दिनी एस पेंड़ ते दे लागे चागे दे लाखेयांच, दो मेटर तो भी ज्यादा लम्मेक आदाईक, महां बलीक प्यानक डाकू लोट मार करदा सी, उन्ने सबने लुटी जान्दा सी, पेंड़ वालेयांदे कतल करदा, उन्हाननु ब्रॉंदातम कॉंदा सी, उदेली कुछ भी पाक पवित्तर नहीं सी, अल्ला, जार, ते इमाम शब्दान दा, उदेली कोई अर्थ नहीं सी, एसले पेंड़ दे बिज़र्ग चोधरिया ने शामी कीता है, मैं दा तो अडि पंचेतनु एस पेंड़ चे एक वी बंदे दा कतल ना करंदा कॉल दित्ता है, मैंनु अपना कॉल नी बौना पेन, इमाम सानु एस दुष्ट तो मुक्ती दु आनदा कोई उपाकड, कोई देना मगरूं शामील ने मुर्दे मुरीदा ने एस कीता गया सी, केस बलमाश नी अखां काड़ देतियां जान, अन्ना करके इस शयताननु मुर्द के पोरेज पाता, ते बुहे ते जंद्रा मार देता, कोई देन लंग आईक रात मगरूं जदो पाव फुटन वाले इसी, ते शमील डूंगी ने दिंदरे सुत्ता पया सी, उ पाकस्या बंदा चेंगाड़ दा होया, ते उनु कोस्ता होया, उदे वलवाद रहा, इमाम समझ गया के लुटेरा किसे तरह पोरे दा बुह बन पन के निकलंच काम्याब हो गया, ते बदला लेंड लेंड ये थे आया, दंद करीच दा होया, ए दान वद्दा आ रहा सी, उ इंड दे लोग सुते पैसान, किसे ने भी इमाम दी पुकार नहीं सुनी, शामील पिछा हड़दें हड़दें दुश्मन उते वार करन्दा कोई वदिया मौका लाब रहा सी, अन्ना बदमाशे दरोदर टप कुद रहा सी, ते कुहाडा चाल रहा सी, कम्रेच जो कुछ भी सी, उन्हें उस सारा कुछ पन तोड़ सुटेया सी, किते हैं दू वड़िया सूर मिया, जिदी किताबां चे चर्चा किती जन दिये, उन लम्मा चोड़ा लुटेरा चीख रहा सी, किते लोगिया हैं दू, इद्दरा मेरी हाथ बन, मैंनू फढ़, कड़ो मेरी आख खां, म तेरी मामों से छेंदा फाइदा उठाने होया, अपने दुश्मन ते चप्टेया, लुटेरा ज्यादा ताकतवरती पर चंड सी, उस शामील नुए दरोदर सुटन ते बढ़ कौन पट कौन लगा ते कई बार जखमी करंच भी सफल हो गया, पर शामील दी चुस्ती फूर् जखमी होन तो बच गया, ये संगर्ष कोई दो कंटे चल दा रहेया, आकर उस बदमाश ने शामील नुँ फढ़ लेया, सिर तो तान चुक लेया, उन्हों जोर नल फर्ष ते पटका मारेया, ते फिर उदा सिरवट देना चाया, पर हवा चो तान चुक या होया शामील, फ दे हथां चो खंजड डिक पया, स्वेर होन तक लोका ने उन्हा दोहानों खून दे चपड़ चे पया वेख्या, शामील दे जिसम ते नौ जखम लगे सान, ते उन्हों एक मिने तक एसे पेंड़ चे लाज कराना पया, शक्ती शाली बारी दुश्मन दे खिलाफ शामील द पिच्छों ओदे उते हमला जा करदा सी, हर पहाडी आदमी दे मांच, शायद शमील दा अपना एक बेंब है, मैं वी उन्हों अपने ही टांग नाल वेखदां, ओजे जवान है, अखुल गोर नादी पदरी चटानू ते गुड़ें पार होकि अवार नसल दे, इलाकेच व अमा फाजी कोट, दियां आस्तीना नो उतां चड़ियां हुया हन, उदे बुल कुछ बुड़बुडा रही हन, कई लोकी आख दे हन के अबादत दे वक्त जदों अल्ला शबद बुड़बुड़ांदा सी, ता लोका नो आजादी शबद सुनाई देंदा सी, ते जदों पत्थर उते चड़के उने कासपी दियां, चागुगल दियां लेरा हुते नजर मारी, उदे बुल अल्ला ते अजादी दी था, विदा बुड़बुडा रही हन, लोकी केंदे हन के उस छेन, उदे यां गलना हुते नमी दे तुपके दिस से सन, पर शामील ता कदे भी र पागल हुए डाकू डान, इकलियां हथो पाई हुन दियां, लम्मे दे खोनी संगर्ष्ट उल्जया हुया, हाजी मुरात नाल शामील दी कदे ता अमनमान नाल निभी पर कई वरोना दा चगड़ावी हुन दा रहा, इना दोहां बारे बहुत सारी यां दंद कतामा दी किस से कहाणियां चल दिया हां, हाजी मुरात नू अपना नायब बनाके, शामील ने उनू हाई दाक दे ताबा सारान पिंड़ाच पेजिया, ताके उत्थों दे लोकानू अपने पकच कार लाए, जा शायद एकेना ज्यादा सही हुएगा, कि उन्हानू योद्ध चकेच लग जे कोई कनून दे बारे मूँ तो शब्द कड़न दी हिम्मत करदा, ता हाजी मुरात नू को सौन्वा खाके केंदा, ए तेरा कनून, मैं खुन जैदा रहा हाजी मुरात तेरे वास्ते में सब तो वड़ा कनून, हाजी मुरात दियां करतूतां दियां, खबरां शामील तक पहुंचियां उन्हें हर कारे नों पेज के नायब नों अपने कोड बुलाया हाजी मुरात लुट दा बहुत सारा माल लेके वापस मोडाया उदा फॉजी दस्ता डंगरां दा वाग पे डांदा इजड़ते कोड़ें दा चुंद अपने अगे-अगे हाकदा आ रहा सी अलेकमसलाम नायब खुशाम दीद की खुश कभरी लैकिया खाली अत्छी नी मुरेया चांदीलिया इया पर डांदीज अड़कोडे ती कालीन भी ता बशारन वेच वधिया कालीन बुण। थॉड ने जान देनी पला कोई हुसीना नहीं लियाया है हुसीना भी लियाया त मैंनों कोड़े नहीं कोड़ सुवार चाई देने तु उन्हां दे डंगर्पजालेगा इंजा करके तु उन्हां दे दिलानू ठेस लाईये थे उन्हां नू साढे खेलाद साद कर देता है जे हो जी साल्टी ते गेर गेबिल पिंडानल होई सी पला ये चंगी गाले पी कुछ दागस्तानी दूसरे दागस्तानी नू लुटन पर इमाम ओ लोकी ता दुजी जवान समय दे नी पला तू खो दोना दी जवान समझन दी कोशिश किती सी जे समझ जानदा था को रड़े आंते बंदूग तो कामना लेंदा दस पला मेरे नाइब लुटे रे नी इमाम मैं खुनजे दरेन वाला हाजी मुरा था मैं भी गेनरी दरेन वाला कैबेद मुहमद तेले तलते हुसैन चिरोक कही दरेन आला इद नाल की फर्क बेंदा है अवार हिंदाले आल कुमिक लेजगीन लागते तेरे वालो लुटे गए हाई दागते ताबा सारान दे लोक असी सारे कोई दागिस्तान दे पुत्तरा सानों एक दूजे नू समझना चाहिए असी ता एक की हाथ दिया उंगला कुसों नू बादरी लई तेरा शुकरिया बादरी लई तू किसे भी इनाम दा हक नारे पाग तेरे सिर्दी शान वदाओं दी परेस्वार तू जो कुछ किता है मैं दी हिमायत नहीं कार सकता है ते जदो एहुजियां पगडियां बनन वाले दूजे लोका नहीं लुट मचाई उदो उनानू तो कुछ नी आखे आ इमाम पर हुन सारे आंदा दोश मेरे मत्थे मड़या जान्दा पे है मैं जानना के दे वले शारा करना पे है हाजी मुराद तेरा मतलब अखबेर दी लाव तो है मेरे पुतर काजी मुहमद जा खोद मेरे तो है पर अखबेर दी लाव ने लुट्टिया सी मैं अना दी दौलत लुट्टी सी लेड़ा साडसा आथनी देना चौन दे जिनाने साडवरोत तक करन दी कोशिश कीती नहीं हाजी मुराद नाय बढ़नले दलेर देल ते तेज खंजरी काफी नहीं इदले चंगा दिमाग भी होना चाहिद है शामील ते हा अफवान दे कारण चगड़े बद दे गए ते होर भी तिखा रूप लेंदे गए ते आखर द्वैक पर ही दुश्मनी ने उना नुवक कर देता हाजी मुराद शामील नुँ छाड़के दुश्मना नाल राल गया ते उदा सिर वड़ देता गया उदा तक ताड़ नुख अच दफन है उदी दे दिये वंडी भी बड़ी अर्थ परपूर है उदा सिर दुश्मन कोल चला गया ते दिल दागिस्तान च रह गया कैसी किसमत सी होती तनवाद